कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए CGPSC e-pathshala classes को और करें अपने CGPSC and Vyapam का सपना साकार। Download the app now.
Hello student, मैं निखिल कुमार एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल cgpsc e-pathshala में। CGPSC e-pathshala में आज हम डिस्कस करने वाले हैं हमारे प्रदेश का नवगठित 31वां जिला खैरागढ़-छुईखदान-गंडई। आप सभी को पता होगा हाल फिलहाल मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा तीन नए जिलों का उद्घाटन किया गया है। उनतीसवें जिले के रूप में मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी, तीसवें जिले के रूप में सारंगढ़ बिलाईगढ़ और इकतीसवें जिले के रूप में खैरागढ़-छुईखदान-गंडई जिला आपका अस्तित्व में आ गया है। अभी हाल ही में एक न्यूज और चर्चा में आ रहा है कि 9 सितंबर 2022 तक जो बचे हुए दो जिले हैं, एक है सक्ती और दूसरा है मनेन्द्रगढ़ भरतपुर चिरमिरी, ये दोनों जिले 9 सितंबर 2022 तक आपके अस्तित्व में आ जाएंगे। जैसे ही इन दोनों जिलों का उद्घाटन मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा कर दिया जाएगा, उन दोनों जिलों का भी एक डिटेल वीडियो आप लोगों को यूट्यूब में प्रोवाइड करा दिया जाएगा। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं, ध्यान दीजिएगा। CGPSC e-pathshala के द्वारा छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर भर्ती परीक्षा प्री टेस्ट सीरीज 2022 कंडक्ट कराया जा रहा है। ये टेस्ट सीरीज होगा आपके CGPSC e-pathshala के Mobile App में। तो जो भी इच्छुक अभ्यर्थी ये टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं तो इसका रजिस्ट्रेशन ओपन हो चुका है। आप CGPSC e-pathshala के Mobile App को डाउनलोड करके उसमें अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। टेस्ट कब होगा, किस डेट को होगा, हर एक टेस्ट में कितने क्वेश्चन होंगे, टेस्ट का टाइम शेड्यूल क्या है, सारा इंफॉर्मेशन आपके इस Mobile App में दे दिया गया है। तो उस इंफॉर्मेशन को देख करके आप जो है अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं, ध्यान दीजिएगा। प्रदेश का 31वां जिला खैरागढ़-छुईखदान-गंडई, इस नवगठित जिले की जो सीमा है ये किस अन्य जिलों के साथ सीमा साझा करती है या किस अन्य राज्य के साथ सीमा साझा करती है, सबसे पहले उसे हम देखेंगे। देखिए, ये है आपके डायरेक्शन का सिंबल, नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और ये है आपका वेस्ट, उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम। खैरागढ़-छुईखदान-गंडई जिले की जो उत्तरी सीमा है ये कबीरधाम जिले के साथ, जबकि इसकी जो दक्षिणी सीमा है ये राजनांदगांव जिले के साथ, इसकी पूर्वी सीमा आपका बेमेतरा और दुर्ग जिले के साथ, जबकि इसकी जो पश्चिमी सीमा है ये मध्य प्रदेश राज्य के बालाघाट जिले के साथ सीमा साझा करती है। सबसे पहले जिलों के नाम याद रखना है। उत्तरी सीमा कबीरधाम, दक्षिणी सीमा राजनांदगांव, पूर्वी सीमा आपका दो जिलों के साथ, एक है बेमेतरा, दूसरा है दुर्ग, और पश्चिमी सीमा जो है वो आपके बालाघाट जिला मध्य प्रदेश के साथ सीमा साझा करेगी। अब बात आती है तहसीलों की, ध्यान दीजिएगा। जो खैरागढ़-छुईखदान जो नवगठित जिला है इसकी उत्तरी सीमा कबीरधाम जिले के साथ सीमा साझा करती है, लेकिन जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है उसमें ऐसा कोई भी उल्लेख नहीं है कि कबीरधाम जिले के किस तहसील के साथ सीमा साझा करेगा। बस लिख दिया गया है कि उत्तर दिशा में इसकी सीमा जो है कबीरधाम जिले के साथ सीमा साझा करेगा। इसकी जो दक्षिणी सीमा है ये राजनांदगांव जिले के डोंगरगढ़ और राजनांदगांव दोनों तहसील के साथ सीमा साझा करेगा। इसकी पूर्वी सीमा जो है ये बेमेतरा जिले के साजा के साथ और दुर्ग जिले के धमधा तहसील के साथ सीमा साझा करेगा, जबकि इसकी जो पश्चिमी सीमा है ये मध्य प्रदेश राज्य के बालाघाट जिले के लांजी तहसील के साथ सीमा साझा करेगा। तो सीमाओं से भी प्रश्न आ सकते हैं, कथन आधारित स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन में एक ना एक स्टेटमेंट बना करके दे देगा। तो ध्यान दीजिएगा, उत्तर में कबीरधाम, दक्षिण में राजनांदगांव, पूर्व में है आपका बेमेतरा और दुर्ग, और पश्चिम में है आपका मध्य प्रदेश राज्य का बालाघाट जिला। ठीक, चलिए अब डिटेलिंग करते हैं, ध्यान समझिएगा। इकतीसवां जिला खैरागढ़-छुईखदान-गंडई। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा इस खैरागढ़-छुईखदान-गंडई को एक पृथक जिला बनाए जाने की घोषणा किया गया था आपके 16 अप्रैल 2022 को, जबकि इसकी दावा आपत्ति संबंधित अधिसूचना राजपत्र में प्रकाशित किया गया आपके 18 अप्रैल 2022 को। अगर आप ध्यान देंगे तो घोषणा के जस्ट दो दिन बाद ही आपका इसका दावा आपत्ति संबंधित अधिसूचना राजपत्र में प्रकाशित हुआ, जबकि जो पहले जो आपके चार जिले थे उनके दावा आपत्ति की अधिसूचना आने में काफी महीनों का समय लग गया था, लेकिन ये जस्ट दो दिन में ही आ गया। इसका कारण क्या था? देखिए, जो खैरागढ़ जो है ये एक विधानसभा सीट भी है। इस खैरागढ़ विधानसभा सीट के पूर्व विधायक थे देवव्रत सिंह। देवव्रत सिंह जो कि जनता कांग्रेस छत्तीसगढ़ पार्टी से बिलोंग करते थे, उनका आकस्मिक निधन हो गया, जिसके पश्चात खैरागढ़ विधानसभा सीट रिक्त हो गई और यहां पर विधानसभा जो आपके खैरागढ़ विधानसभा के जो है उपचुनाव कराए गए। तो मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा घोषणा किया गया कि खैरागढ़ विधानसभा सीट में अगर उनका कांग्रेस उम्मीदवार इस सीट से विजयी होता है तो वे वे जो है खैरागढ़ के निवासियों को एक पृथक जिला का तोहफा देंगे। और हुआ भी यही, आपके 16 अप्रैल 2022 को उन्होंने घोषणा किया, 18 अप्रैल को रिजल्ट आया जिसमें खैरागढ़ की विधायक चुनी गई कांग्रेस पार्टी की यशोदा वर्मा। और रिजल्ट आने के ही संध्या के समय यानी कि इवनिंग के टाइम में उन्होंने जो है इसके दावा आपत्ति संबंधित अधिसूचना राजपत्र में प्रकाशित भी करवा दिया। इसके सृजन संबंधित अधिसूचना यानी कि एक नए जिले के रूप में अस्तित्व में आने संबंधित अधिसूचना राजपत्र में प्रकाशित हुआ 1 सितंबर 2022 को। देखिए, दावा आपत्ति से संबंधित अधिसूचना में 60 दिन का समय दिया जाता है, जिसमें यह कहा जाता है कि अगर आसपास के सीमावर्ती जिलों को इसकी सीमाओं से संबंधित किसी प्रकार की कोई आपत्ति हो तो वह दावा आपत्ति प्रस्तुत कर सकता है। 1 सितंबर 2022 को इस खैरागढ़-छुईखदान-गंडई जिले का सृजन संबंधित एक पृथक अधिसूचना राजपत्र प्रकाशित किया गया, जबकि इसका उद्घाटन, औपचारिक उद्घाटन मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा किया गया 3 सितंबर 2022 को। 3 सितंबर 2022 को इस नवगठित जिले के खैरागढ़ के राजा फतेह सिंह खेल मैदान में एक उद्घाटन समारोह आयोजित किया गया, जिसके मुख्य अतिथि थे आपके मुख्यमंत्री भूपेश बघेल, जबकि इस उद्घाटन समारोह की अध्यक्षता कर रहे थे अमरजीत सिंह भगत, जो कि इनके तेरह कैबिनेट मंत्रियों में से एक है, खाद्य एवं नागरिक नागरिक आपूर्ति विभाग इनके पास है। 3 सितंबर 2022 को जो है राजा फतेह सिंह खेल मैदान में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा इस नए जिले का औपचारिक उद्घाटन किया गया। देखिए, ये जो आपका नवगठित जिला है इसका मातृ जिला है राजनांदगांव, यानी कि राजनांदगांव जिले से पृथक होकर के अस्तित्व में आएगा। और ये जो नवगठित जिला है ये दुर्ग संभाग के अंतर्गत रहेगा। ठीक है, किस संभाग के अंतर्गत? दुर्ग संभाग के अंतर्गत। अगर हम बात करें तो अब ये जो, जो, जो आपका दुर्ग संभाग है, इस दुर्ग संभाग में टोटल जिलों की संख्या हो गई आपकी सात। ठीक है, टोटल जो है आपके सात जिले हो गए हैं इस दुर्ग संभाग के अंतर्गत। सात जिले कौन कौन से हैं? एक है आपका दुर्ग खुद, ठीक है, दुर्ग जिला, बेमेतरा, बेमेतरा, बालोद, राजनांदगांव, कवर्धा, राजनांदगांव से पृथक होकर के बना खैरागढ़-छुईखदान-गंडई और आपके मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी। तो टोटल आपके जो सात जिले हैं ये अस्तित्व में, ये जो है आपके दुर्ग संभाग के अंतर्गत शामिल है। ठीक है, तो दुर्ग संभाग के अंतर्गत अब जिलों की संख्या कितनी हो गई है? सात। पहले थी पांच, दो जिले अस्तित्व में आए तो टोटल संख्या हो गई है अब आपकी सात। अगर हम बात करें अंतर्राज्यीय सीमा, यानी कि जो आपका नवगठित जिला है इसकी सीमा किस अन्य राज्य के साथ सीमा साझा कर रही है, तो वो है आपका मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश राज्य के बालाघाट जिले की लांजी तहसील के साथ यह सीमा साझा करता है। अगर इसके पड़ोसी जिले की बात करें तो इसके पड़ोसी चार जिले हैं। पड़ोसी जिले चार कौन कौन से? एक है आपका कबीरधाम, दूसरा बेमेतरा, तीसरा दुर्ग और चौथा है आपका राजनांदगांव। ये इसके आपके टोटल चार पड़ोसी जिले हैं। ध्यान दीजिएगा, इस नवगठित जिले के अंतर्गत टोटल दो उपखंड शामिल है। एक है आपका खैरागढ़ और दूसरा है आपका छुईखदान। खैरागढ़ और छुईखदान दो उपखंड इसके अंतर्गत शामिल है। अगर तहसील की बात की जाए तो इसके अंतर्गत टोटल आपके चार तहसील है। जब दावा पत्ती संबंधित अधिसूचना राजपत्र में प्रकाशित किया गया था तब उसमें तीन तहसील होने की बात कही गई थी, लेकिन ध्यान दीजिएगा अभी जो नया आपका अधिसूचना जारी किया गया है सृजन से संबंधित अधिसूचना, उसमें टोटल चार जिले हैं। कौन कौन सा? खैरागढ़-छुईखदान-गंडई और एक नया तहसील बना है साल्हेवारा, जो कि इसी नवगठित जिले के अंतर्गत आता है। ठीक है, अगर बात करें तो इस जिले के अंतर्गत जो है एक नगर पालिका आता है जो कि है खैरागढ़, जबकि दो नगर पंचायत आते हैं छुईखदान गंडई। ठीक है, अगर इस जिले से होने वाली प्रवाहित नदियों की अगर हम बात करें तो यहां से होने वाली प्रवाहित तीन प्रमुख नदियां हैं। एक है आमनेर, दूसरा मुस्का, तीसरा पिपरिया। ये तीनों नदियों के संगम पर बसा हुआ शहर है आपका खैरागढ़। आगे हम Map में इसको डिटेलिंग करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका भूगर्भिक बनावट। भूगर्भिक बनावट यहां पर जो है आपके आर्कियन सेल समूह का विस्तार है। आर्कियंस या अवर्गीकृत सेल समूह, साथ ही साथ कड़प्पा और धारवाड़ सेल समूह का भी विस्तार है। आर्कियन सेल समूह जिसमें गौण खनिज पाए जाएंगे, कड़प्पा सेल समूह यानी कि चूना पत्थर और धारवाड़ यानी कि लौह अयस्क का भंडारण यहां पर संभावित है। ठीक है, अगर इसके भौगोलिक विभाजन की हम बात करें तो ये जो है आपके छत्तीसगढ़ के मैदान के अंतर्गत आएगा और नदी प्रवाह क्षेत्र की अगर हम बात करें तो ये महानदी प्रवाह तंत्र का हिस्सा है। यहां पर पाए जाने वाले खनिज संसाधन अगर देखें तो एक है चूना पत्थर, क्वार्ट्जाइट, सिलिका सैंड और आपके लौह अयस्क यहाँ पे संभावित भंडारण है। यहां पर अगर बात करें किस मिट्टी का विस्तार है तो यहां पर काली मिट्टी का विस्तार है। काली मिट्टी का विस्तार है यानी कि यहां पर आपका गन्ने की फसल, कपास की फसल, गेहूं की फसल यहां पर ली जा सकती है। वृष्टि छाया प्रदेश के अंतर्गत आएगा, मैकाल पर्वत श्रेणी के जस्ट नीचे बसा हुआ आपका एक जिला है। वनस्पति की बात करें तो यहां मिलता है खैर का वृक्ष जिससे कत्था निकाला जाता है और दूसरा है सागौन का वृक्ष जो कि इमारती लकड़ी के रूप में उपयोग में लाया जाता है। अगर बात करें यहाँ पे निवास करने वाली जनजाति तो दो जनजाति निवास करती है, बैगा और अगरिया। जो बैगा और अगरिया जनजाति है ये मुख्यतः मैकाल रेंज यानी कि मैकाल पर्वत श्रेणी में निवास करती है और मैकाल पर्वत श्रेणी जो है इस खैरागढ़ के सीमा से होकर के सीमा में जो है इस मैकाल पर्वत श्रेणी का विस्तार है। तो बैगा और अघरिया जनजाति यहां पर मुख्य रूप से निवास करती है। अगर प्रमुख सिंचाई परियोजना की बात करें तो यहां पर मौजूद है आपका सिद्ध बाबा जलाशय लघु सिंचाई परियोजना, पिपरिया जलाशय मध्यम परियोजना और एक है आपका लमती नदी परियोजना जो कि प्रस्तावित है। तो इससे यह ध्यान दीजिएगा कि खैरागढ़ जिले से होकर के लमती नदी भी प्रवाहित होती है, ठीक है। लमती नदी किस जिले में प्रवाहित होती है? तो खैरागढ़ जिले में प्रवाहित होती है आपकी लमती नदी, ठीक। नेक्स्ट देखिए, छुई खदान जो है ये पान की खेती के लिए काफी विख्यात है। ये आपके जो जनमन पत्रिका आती है उसमें अलग से हाईलाइट करके बताया गया था कि छुई खदान जो है ये मुख्यतः पान की खेती के लिए, पान की खेती के लिए काफी प्रसिद्ध है, ठीक। तो इंपॉर्टेंट है, इसे याद कीजिएगा। अगर बात करें अभी वर्तमान में, ये जो आपका खैरागढ़ जो है एक विधानसभा सीट भी है, तो खैरागढ़ विधानसभा सीट की वर्तमान विधायक कौन है पूछा जाए तो वो है आपकी यशोदा वर्मा। करेंट अफेयर का भी टॉपिक था, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, देसी रियासतें। जो आपका जो नवगठित जिला है, इस नवगठित जिले के अंतर्गत दो देसी रियासत, जो पहले जो आपकी देसी रियासतें थी, एक है खैरागढ़ और छुई खदान। चौदह देसी रियासतों में से दो देसी रियासत खैरागढ़ और छुई खदान, ये दोनों के दोनों इस नवगठित जिले के अंतर्गत आ रहे हैं, ठीक है। जो खैरागढ़ देसी रियासत है इसका नामकरण खैर वृक्ष के जंगलों के कारण पड़ा। इस क्षेत्र में जो है खैर वृक्ष के जंगल बहुतायत में थे। खैर वृक्ष जिससे कत्था का उत्पादन होता है, कत्था कलेक्ट किया जाता है, तो खैर वृक्ष के बहुतायत के कारण इस जगह का नाम पड़ गया था आपका खैरवाड़। यहां पर जो है अगर किस वंश का शासन था पूछा जाए तो नागवंशी राजपूत शासकों का यहां पर शासन हुआ करता था। खैरागढ़ रियासत के आदि पुरुष यानी कि संस्थापक कहलाते हैं आपके लक्ष्मी निधि राय, जबकि इसकी प्रारंभिक राजधानी थी, इस खैरागढ़ रियासत की प्रारंभिक राजधानी थी खोलवा, और यहां इस रियासत का राजधानी परिवर्तित करके खैरागढ़ को एक नवीन राजधानी बनाया गया था आपके खड़गराज के द्वारा, और यही बना आपका देसी रियासत। भारतीय संघ में इसके विलय हुआ राजा वीरेंद्र बहादुर सिंह के हस्ताक्षर से। राजा वीरेंद्र बहादुर सिंह के हस्ताक्षर के द्वारा 1 जनवरी 1948 को खैरागढ़ देसी रियासत भारतीय संघ में शामिल हो गया। जबकि हम बात करें छुई खदान, छुई खदान ये भी एक देसी रियासत है, इसका नामकरण क्यों पड़ा? छुई नामक मिट्टी, ठीक है, पहले जो है गांव में घरों में जो है घरों की दीवारों को छुई की मिट्टी से उसे लीपा जाता था, तो छुई नामक मिट्टी के खदान होने के कारण इस जगह का नाम पड़ गया आपका छुई खदान, ठीक। यहां पर अगर किस वंश का शासन था पूछा जाए तो यहां पे वैरागी वंश का शासन था, आया हुआ प्रश्न है, ठीक है, वैरागी वंश का शासन था आपके छुई खदान रियासत में। यहां के आदि पुरुष संस्थापक कहलाते हैं महंत रूपदास, जिन्होंने जो है इस छुई खदान रियासत की नींव रखी कहा जाता है। इसकी प्रारंभिक राजधानी थी कोडवा, ठीक है, छुई खदान रियासत की प्रारंभिक राजधानी थी कोडवा, बाद में राजधानी परिवर्तित करके छुई खदान को एक राजधानी बनाते हैं महंत तुलसी दास, ठीक। ध्यान दीजिएगा, इसका भारतीय संघ में विलय हुआ ऋतुपर्ण किशोर दास के हस्ताक्षर से, यानी कि ऋतुपर्ण किशोर दास ने विलय पत्र पर हस्ताक्षर किया, जिसके पश्चात 1 जनवरी 1948 को ये जो खैरागढ़ देसी सॉरी छुई खदान जो देसी रियासत है ये भारतीय संघ में शामिल हो गया। यहां पर वैरागी वंश का शासन था। अब एक आता है गंडई। गंडई जो कि एक जमींदारी थी, गंडई की जो कि एक जमींदारी थी, ये जमींदारी प्राप्त हुई थी आपके लिंगाधीर धुरगोंड को, जो कि मंडला के राजा से, मंडला के राजा से लिंगाधीर लिंगाधीर धुरगोंड नामक व्यक्ति को यह जमींदारी प्राप्त हुई थी। ये जमींदारी क्षेत्र था, ये गोंड जाति का जमींदारी था, ठीक है, गोंड जाति के अंतर्गत आता था यह जमींदारी। तो इतने सारे फैक्ट आपको याद रखने हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, ये है आपका 31वां जिला खैरागढ़-छुईखदान-गंडई जिले का एक डिटेल Map. सबसे पहले इस नवगठित जिला खैरागढ़-छुईखदान-गंडई के सभी प्रमुख स्थानों के नाम मैं आपको बताऊंगा, फिर एक एक करके हर एक स्थान से जुड़े हुए महत्वपूर्ण तथ्यों पर हम चर्चा करेंगे। देखिए, जो नवगठित जिला है आपके खैरागढ़-छुईखदान-गंडई, इससे होकर के एक आपका स्टेट हाईवे यानी कि राजकीय राजमार्ग क्रमांक 5 गुजरता है, स्टेट हाईवे नंबर 5, जो कि ऊपर तरफ आपके कवर्धा से होते हुए ये इंटर करेगा आपके खैरागढ़-छुईखदान-गंडई जिले में और इसको क्रॉस करते हुए ये चले जाएगा कहाँ, आपके राजनांदगांव की ओर। इस पर मौजूद है आपका गंडई, गंडई के बाद है छुईखदान, छुईखदान के बाद है आपका खैरागढ़। इस तरफ मौजूद है एक गुफा जिसका नाम है मंडीप खोल गुफा। छुईखदान के इधर मौजूद है बैताल रानी घाटी और इस तरफ से बह रही है एक नदी जिसका नाम है शिवनाथ नदी। तीन छोटी छोटी नदियां हैं, एक है आमनेर, मुस्का, पिपरिया। यहां पर जो है इस खैरागढ़-छुईखदान-गंडई के सीमा पर मौजूद है मैकाल पर्वत श्रेणी, ठीक है। चलिए देखिए अब एक एक करके डिटेलिंग करते हैं। सबसे पहले अगर आप देखेंगे इस स्टेट हाईवे नंबर 5 पर मौजूद है गंडई। गंडई जहां पर एक प्राचीन शिव मंदिर है, केवल आपको नाम याद रखना है, 9वीं से लेकर के 14वीं शताब्दी के आसपास यहाँ पे बहुत ही प्राचीन मंदिर है। सबसे प्रमुख है यहाँ पे एक प्राचीन शिव मंदिर जो कि मौजूद है आपके गंडई में। यहीं पर साइड में मौजूद है गंडई, गंडई ब्लॉक के अंतर्गत ही आता है आपके मंडीप खोल गुफा। मंडीप खोल जो कि एक गुफा है जहां पर एक शिवलिंग स्थापित है, गुफा के अंदर एक शिवलिंग स्थापित है। अक्षय तृतीया के बाद पड़ने वाले पहले सोमवार के दिन इस गुफा का द्वार खुलता है। साल में एक बार गुफा का द्वार खुलता है, जो कि ठाकुर टोला राज परिवार के प्रमुख देवता है, ठीक है। ठाकुर टोला एक राज परिवार है जिसके प्रमुख देवता है। तो मंडीप खोल जो गुफा है, अक्षय तृतीया के बाद पड़ने वाले पहले सोमवार को इस मंडीप खोल गुफा का द्वार खुलता है, जो कि ठाकुर टोला राज परिवार के एक प्रमुख देवता है। ये जो जंगल के बीचों बीच मौजूद है आपके मंडीप खोल गुफा, इस गुफा तक पहुंचने के लिए जो लोग है यानी कि जो आम जनता है, उन्हें लगभग 16 बार एक नदी को पार करना होता है, ऐसा कहा जाता है। और यहां पर एक कुंड है जिसके पानी को पीने से चर्म रोग ठीक हो जाता है, ऐसी स्थानीय स्तर पर मान्यता है। तो प्रश्न बस ये पूछा जाएगा आपसे कि मंडीप खोल गुफा किस जिले के अंतर्गत आता है, तो खैरागढ़-छुईखदान-गंडई जिले के अंतर्गत आता है आपके मंडीप खोल गुफा, स्पेशली गंडई ब्लॉक के अंतर्गत, ठीक है। गंडई में क्या है, एक प्राचीन शिव मंदिर है। अगर हम बात करें छुईखदान, छुईखदान जो कि 14 देसी रियासतों में से एक था, इसका डिटेलिंग हम देख चुके हैं, ठीक है। छुईखदान का पूरा डिटेलिंग देख चुके हैं। यहाँ पे वैरागी वंश का शासन था, आदि पुरुष संस्थापक है महंत रूपदास, राज, प्रारंभिक राजधानी थी आपका कोडका और परिवर्तित राजधानी बनाया गया छुईखदान को महंत तुलसीदास के द्वारा। इस ये ये छुईखदान देसी रियासत को भारतीय संघ में शामिल होने के लिए विलय पत्र पर हस्ताक्षर किया गया ऋतुपर्ण किशोर दास के द्वारा। ध्यान दीजिएगा, ऐसे टाइप के प्रश्न ना थोड़े से आ रहे हैं एग्जाम में कि छुईखदान देसी रियासत किस शासक के हस्ताक्षर के पश्चात भारतीय संघ में शामिल हुआ, तो ऋतुपर्ण किशोर दास, ठीक।
उसके बाद इसी छुई खदान के अंतर्गत आता है आपका बैताल रानी घाटी। बैताल रानी घाटी जो कि छुई खदान और एक जगह है जिसका नाम है बकरकट्टा। छुई खदान से लेकर के बकरकट्टा के मध्य लगभग 14 किलोमीटर के 14 किलोमीटर लंबा एक सड़क है, घाटी है, ठीक है, सड़क है, घाटी है, जिसमें टोटल आपके नब्बे सॉरी नौ मोड़ है। कितने मोड़ है? टोटल नौ मोड़ है। ऐसे प्रश्न आए हुए हैं, ठीक है। एक प्रश्न पूछा गया था कि आपके केशकाल घाटी में टोटल कितने मोड़ है, तो वैसे ये प्रश्न भी आ सकता है। जनसंपर्क विभाग के द्वारा जो प्रकाशित है आपके जनमन पत्रिका, उसमें इस बैताल रानी घाटी के ऊपर एक आर्टिकल भी आया था। बैताल रानी घाटी जो कि आपके छुई खदान और बकरकट्टा, बकरकट्टा ये दो शहरों को जोड़ता है। चौदह दशमलव एक शून्य किलोमीटर के आसपास इस सड़क की लंबाई है, जिसमें टोटल आपके कितने मोड़ है? टोटल आपके नौ मोड़ है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना। बैताल रानी घाटी किस जिले में स्थित है? तो बैताल रानी घाटी मौजूद है आपके खैरागढ़-छुईखदान-गंडई जिले के छुई खदान ब्लॉक के अंतर्गत, ठीक। उसके नीचे है आपका खैरागढ़। खैरागढ़ जो कि एक देसी रियासत है, ध्यान दीजिएगा, खैरागढ़ का भी डिटेलिंग हम कर चुके हैं। खैरागढ़ जो कि एक देसी रियासत है, खैर वृक्ष के जंगलों के कारण इसका नाम खैरागढ़ पड़ा। इस यहाँ पर जो है आपके नागवंशी राजपूत शासक हुआ करते थे। आदि पुरुष संस्थापक लक्ष्मीनिधि राय है। प्रारंभिक राजधानी थी खोलवा, परिवर्तित राजधानी यानी कि खैरागढ़ को राजधानी बनाया गया खड़ग राज के द्वारा। विलय पत्र पर हस्ताक्षर किया गया राजा वीरेंद्र बहादुर सिंह के द्वारा, ठीक है। ये तो एक फैक्ट हुआ। अब देखिए ध्यान दीजिएगा, जो खैरागढ़ है, इस खैरागढ़ मौजूद है आपका इंदिरा, इंदिरा कला एवं संगीत विश्वविद्यालय, विश्वविद्यालय। ध्यान दीजिएगा, ये एशिया का, हमारे केवल प्रदेश का नहीं, केवल देश का नहीं, एशिया का, एशिया का पहला संगीत यूनिवर्सिटी, संगीत विश्वविद्यालय है, ठीक है। संगीत विश्वविद्यालय जो कि खैरागढ़ में मौजूद है। इसकी स्थापना हुई थी आपके 14 अक्टूबर, 14 अक्टूबर 1956 को इस विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी। देखिए ध्यान दीजिएगा, ये जो इंदिरा कला एवं संगीत विश्वविद्यालय का जो नामकरण है, ये प्रश्न आया हुआ है। ये जो इंदिरा है, ये इंदिरा हमारे देश की पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के नाम पर नहीं है, ये चीज तो क्लियर कट कर लेना, ठीक है। अक्सर क्या होता है, हमारे माइंडसेट यही होता है कि कोई भी आपका एक विश्वविद्यालय, कोई भी यूनिवर्सिटी है, कोई भी कॉलेज है, उसका नाम किसी पूर्व के नेता मंत्री के नाम पर होगा। तो यहां पर जो आपका इंदिरा कला एवं संगीत विश्वविद्यालय है, ये किसी भी नेता मंत्री या हमारे हमारे देश की पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी के नाम पर नहीं है। इंदिरा, ये जो इंदिरा है, अभी हमने देखा यहां पे शासक कौन है, वीरेंद्र बहादुर सिंह। राजा वीरेंद्र बहादुर सिंह और रानी पद्मावती दोनों की एक छोटी सी पुत्री थी जिसका नाम था इंदिरा, जिसे संगीत से काफी लगाव था। लेकिन आकस्मिक इंदिरा का निधन हो जाता है काफी अल्पायु में। तो जो आपकी इंदिरा जिसे संगीत से काफी लगाव था, तो उसकी स्मृति में राजा वीरेंद्र बहादुर सिंह अपने राजमहल को एक संगीत विश्वविद्यालय के रूप में उसे विकसित करवा देते हैं और वर्ष 1956 को इसे विश्वविद्यालय का दर्जा मिलता है। ये जो खैरागढ़ संगीत विश्वविद्यालय या आपका इंदिरा कला एवं संगीत विश्वविद्यालय जो है, ये हमारे एशिया का पहला संगीत विश्वविद्यालय है जिसमें आपकी लोक कला, लोक नृत्य, संगीत, ठीक है, सारे चीजें होती है, आपके लालित्य कला। ध्यान दीजिएगा यहां पर जो है आपके शिक्षण संकाय नहीं है। कौन सा शिक्षण संकाय, यानी कि पढ़ाई नहीं होती, शिक्षण संकाय यहां पर नहीं है। ये एक बार का पीएससी का प्रश्न पूछा गया था। यहां पर आपका लोकगीत, लोक संगीत, नृत्य, ठीक है, ऐसे जितने भी आपके आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड है सारे चीजें यहां पर होती है, लेकिन यहां पढ़ाई नहीं होती, शिक्षण संकाय नहीं है। वर्तमान में अगर पूछा जाए इस खैरागढ़ आपके विश्वविद्यालय की कुलपति कौन है, तो ध्यान दीजिएगा खैरागढ़ विश्वविद्यालय की वर्तमान में कुलपति है आपकी मोक्षदा चंद्राकर। कौन है? मोक्षदा चंद्राकर। ये मोक्षदा चंद्राकर कौन है? ये जो मोक्षदा चंद्राकर है जिसे आप ममता चंद्राकर के नाम से भी जानते हैं, ममता चंद्राकर। ममता चंद्राकर जो कि हमारे प्रदेश की एक लोक गायिका है। ममता चंद्राकर जी का वास्तविक नाम है आपका मोक्षदा चंद्राकर, ठीक है, पद्मश्री अवार्डी है, यानी कि पद्मश्री सम्मान से सम्मानित है। तो मोक्षदा चंद्राकर जो कि वर्तमान में यहाँ पे जो है आपकी कुलपति है। तो इतने सारे फैक्ट आपको याद रखने हैं इस खैरागढ़ विश्वविद्यालय से रिलेटेड। स्पेशली आपको डेट याद रखना है, डेट से प्रश्न आया हुआ है, ठीक। अब देखिए यहां पर जो है आपके मैकाल पर्वत श्रेणी का विस्तार है। मैकाल पर्वत श्रेणी का विस्तार है तो मैकाल पर्वत श्रेणी के इधर आपके ये आपका नवगठित जिला है, तो ध्यान दीजिएगा जो नवगठित जिला है आपका खैरागढ़-छुईखदान-गंडई, ये वृष्टि छाया प्रदेश के अंतर्गत आएगा। वृष्टि छाया प्रदेश एक बड़ा कॉन्सेप्ट है, ठीक है। अगर छत्तीसगढ़ की जलवायु आप पढ़े होंगे तो छत्तीसगढ़ की जलवायु की दो शाखाएं बढ़ती है, एक होती है आपकी बंगाल की खाड़ी की शाखा और दूसरी होती है अरब सागर शाखा। बंगाल की खाड़ी शाखा से जो है इस वृष्टि छाया यानी कि मैकाल पर्वत श्रेणी के नीचे बसे हुए जिलों में पर्याप्त रूप से जो है यहाँ पे आर्द्रता नहीं पहुंच पाती, और दूसरी अरब सागर वाली जो शाखा आती है वो इस मैकाल पर्वत श्रेणी को पार नहीं कर पाती, जिस कारण से ये जो क्षेत्र है ये वृष्टि छाया प्रदेश है, यानी कि यहाँ बहुत कम वर्षा होती है और यहाँ पर काली मिट्टी का विस्तार है, ठीक है। तो ये जो आपका जिला है ये है आपका वृष्टि छाया प्रदेश जिला। देखिए मैकाल पर्वत श्रेणी का जो विस्तार है ऊपर कवर्धा से लेकर के यहाँ पे खैरागढ़-छुईखदान-गंडई, नीचे तरफ आपके राजनांदगांव और मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी के ऊपरी हिस्से तक इस मैकाल रेंज का विस्तार है। तो यहां पर मौजूद है आपका कवर्धा। कवर्धा में इसी मैकाल रेंज से, मैकाल रेंज से ही जो है एक नदी का उद्गम होता है जिसका नाम है आमनेर नदी। इस नदी का भी नाम का नामकरण आमनेर क्यों पड़ा? क्योंकि कवर्धा में इस मैकाल रेंज के अंतर्गत यानी कि मैकाल के जंगल में यहां पर एक बहुत पुराना आम का वृक्ष है। आम के वृक्ष के जो आपका नीचे जड़ है वहां से लगातार पानी का बुलबुला निकलता है और एक प्रकार का जो लगातार जो वहां से पानी रिस रहा है वही आगे जाकर के एक नदी का रूप धारण कर लेता है। इसलिए चूंकि आम के जड़ से ये पानी निकल रही है इसलिए इस नदी का नाम पड़ गया है आपका आमनेर। आमनेर नदी जिसका उद्गम कवर्धा में मैकाल रेंज से होता है, फिर ये इंटर करेगा आपके खैरागढ़-छुईखदान-गंडई में और ये आएगा आपके खैरागढ़ में। इधर मैकाल रेंज से ही दो और छोटी छोटी नदियां आती है, एक है आपका मुस्का और एक है आपका पिपरिया। इन तीनों नदियों का त्रिवेणी संगम है कहां पर? आपके खैरागढ़ में। आया हुआ प्रश्न है कि आमनेर, मुस्का और पिपरिया का जो संगम है ये किस शहर में है, या इनके संगम पर बसा हुआ शहर कौन सा है, तो वो है आपका खैरागढ़। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। बाद में ये तीनों की तीनों नदी जो है संगम के पश्चात आमनेर नदी के रूप में आगे बढ़ती है, यानी कि आमनेर जो है एक मुख्य नदी है। आमनेर नदी में इन दोनों नदियों का आपका संगम होता है। फिर ये आमनेर नदी आगे बढ़ती है और इधर तरफ अगर आप देखेंगे तो आपके अंबागढ़ चौकी पानाबरस की पहाड़ी से उद्गम होता है शिवनाथ नदी का। शिवनाथ नदी जो कि दुर्ग बेमेतरा से होते हुए प्रवाहित हो रही है, इस शिवनाथ नदी में आकर के विसर्जित होती है आमनेर नदी। यहां पे जो है आपके दुर्ग जिले, दुर्ग जिले के अंतर्गत आता है एक जगह जिसका नाम है सगनी घाट। सगनी घाट में आकर के ये आमनेर नदी विसर्जित हो जाती है। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना है, ठीक है। तो यहां पर होता है आपके खैरागढ़-छुईखदान-गंडई जिला एंड। इतना सारा डिटेलिंग है। थोड़े बहुत अगर और फैक्ट की बात करें तो इसका अगर जिला मुख्यालय है, जिला मुख्यालय बनेगा आपका खैरागढ़, क्योंकि काफी डेवलप्ड है ये। और अगर बात करें यहाँ के कलेक्टर की, कलेक्टर कौन है, कौन है यहाँ के है आपके जगदीश सोनकर, और पुलिस अधीक्षक नियुक्त किए गए हैं आपके अंकिता शर्मा को, ठीक। ये जो यहाँ के जो वर्तमान, जो यहाँ के स्टूडेंट है उन लोग के एक बेसिक जानकारी के लिए कि यहाँ के जो कलेक्टर है वो है आपके जगदीश सोनकर जी को नियुक्त किया गया है और अंकिता शर्मा को यहाँ का आपका पुलिस अधीक्षक नियुक्त किया गया है। इसका जो आपका मुख्यालय है वो होगा आपका खैरागढ़। तो ये सारे बेसिक इंफॉर्मेशन को कीजिएगा। अभी नवगठित जिले हैं, अभी इसमें विकासात्मक कार्य किए जाएंगे, यहाँ पे इंडस्ट्री जो है यहाँ पर आपका विकसित किए जाएंगे। अभी फिलहाल ये जिला अभी विकासशील अवस्था में है, यानी कि अब एक नवगठित जिला बन चुका है तो अब धीरे धीरे इसका विकास होगा, ठीक। तो आज के लिए इतना ही। किसी प्रकार का डाउट हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।